फाइनली जनवरी की सीरीज हुई खत्म और साल की सबसे अहमियत वाली फरवरी सीरीज की आज है शुरुआत। दुनिया भर के बाजारों से फिर से मिले जुले संकेत, लेकिन क्या सीरीज की शुरुआत में मौके बनेंगे आपके लिए खरीदारी के, रहेगा फोकस इस पर। स्वागत है आप सबका share bazaar live में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं Deepanshu Bhandari. Anil ji, thank God it's Friday, at least finally ये हफ्ता खत्म हो रहा है,
Yes, thank God Friday और फाइनली एक और अच्छी बात है, thank God जनवरी सीरीज खत्म हुई।
<laughs> जनवरी सीरीज खत्म हुई जी।
हालांकि ये बात हम तीन सीरीज से कह रहे हैं, नवंबर की खत्म हुई तो भी ऐसा लगा कि चलो दिसंबर के बाद भी ये लगा, फिलहाल जनवरी के बाद भी।
<laughs> करेक्ट
और आज एक इंटरेस्टिंग डेटा मैं देख रहा था कि सत्ताईस तारीख, सत्ताईस नवंबर, सत्ताईस दिसंबर, सत्ताईस जनवरी, तीनों ही दिन निफ्टी सत्रह हज़ार एक सौ के आसपास रहा है, उसी लेवल के आस, मतलब तीन महीने तक हमने कुछ नहीं किया, घूम फिर के वहीं आ गए।
जी सर, जी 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 उसी लेवल पर कुछ नहीं किया, पर कुछ ज्यादा ही नहीं घूमे जनवरी में।
नहीं, लेकिन जो लोग I T C के लिए बोलते हैं <laughs> वो निफ्टी को भी देखो भाई, I T C buy two hundred, stop loss two hundred, target two hundred, तो निफ्टी भी तीन महीने में तीनों दिन सत्ताईस नवंबर, सत्ताईस दिसंबर, सत्ताईस जनवरी को सत्रह हज़ार एक सौ पच्चीस पचास पॉइंट ऊपर नीचे अलग बात है, तो लगभग लगभग उन्हीं लेवल के आसपास है।
हाँ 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 हाँ, वो भी बात, निफ्टी को भी देखो, निफ्टी भी वैसा ही रहा है बिल्कुल जी, करेक्ट, लगभग उतना एब्सोल्युटली,
तो लेकिन हाँ, इस इस बीच में घूम फिर कर घर पे आए।
घूम फिर कर घर पर
तो आइए, या आज हम किस तरफ जाएंगे इसके लिए संकेत जो है वो जरा देख लीजिए। आज अमेरिकी बाजारों से फिर से संकेत कमजोरी के हल्के आते हुए दिखे हैं, ऊपरी स्तरों पर टिक नहीं पा रहे अमेरिकी बाजार। उतार चढ़ाव के बीच नैस्डैक दो सौ अंक फिसला है। निफ्टी में चार कंपनियों के नतीजे तो वायदा कारोबार की बारह कंपनियां रिजल्ट के लिहाज से आज बिजी डे। भेल, आर बी एल और अच्छी बात है कल बाजार बंद होने के बाद ज़्यादातर नतीजे बेहतरीन आते हुए दिखे हैं।
बेहतरीन रहे।
और एक हमारी बड़ी और एक्सक्लूसिव खबर एम एम टी सी के लिए कमाल करने वाली ये खबर है और ज़बरदस्त खबर आती दिख रही। विनिवेश लगभग पूरा होता हुआ दिख रहा है और टाटा स्टील इस दौड़ में सबसे आगे है।
एब्सोल्युटली सर, तो ढेरों खबरें हैं और जैसा मैं कह रहा था, अब तो बजट की तरफ भी हमारी नज़र है, तो बड़ा एक्शन बाजार में आते हुए दिख रहा है। पर एक बार ये जो जनवरी की सीरीज रही है, हालांकि घूम फिर के वापस वो सत्रह हज़ार एक सौ के लेवल पर आ गए जिसकी आप बात कर रहे थे, पर दो हज़ार पॉइंट का हमने स्विंग आते हुए देखा है इस सीरीज में, और जो भरपूर वॉलेटिलिटी बाजार में आई है इंट्राडे बेसिस पर, वीकली बेसिस पर, वो कैसे समझे सर?
दीप, आज के पूरी कमेंट्री की शुरुआत करूं उससे पहले सिर्फ एक सेंटेंस पहले बोल देना चाहता हूं, उसके बाद आप सवाल अपना रिपीट।
जी जी
जितना ज़्यादा नीचे खुले उतना जल्दी और उतना ज़्यादा खरीदिए।
हाँ, उतना ज़्यादा खरीद
हाँ, उतना जल्दी और उतना ज़्यादा खरीदना है।
खरीदना है, ओके, आज के लिए, हाँ जी,
हाँ, पहली चीज़ आज के लिए दिमाग में पहले ये बिठा लें कि पहली चीज़ तो है कि जितना ज़्यादा नीचे खुले, जितना गैप से खुले उतना खरीदना है।
ओके,
सो uh, अब इसमें ये समस्या हमेशा रहती है कि जब मैं ऐसा बोलता हूँ स्ट्रांगली तो फिर खुलते खुलते तक मजबूत हो जाता है और कई बार लोग मुझे टोकते भी है कि आप आठ बजे इतना जोर से क्यों बोलते हो, <laughs> लेकिन मैं वही कहता हूँ जो मुझे दिखता है या मुझे लगता है।
खुलता नहीं है, करेक्ट जी जी,
तो एनीवे, तो पहली चीज़ तो ये है कि गैप डाउन ओपनिंग का इंतज़ार कीजिए और जितनी गैप डाउन ओपनिंग मिले उतना बढ़िया। क्यों, उसका विश्लेषण हम पूरा आगे करेंगे कि क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, उसके पीछे कारण क्या है।
राइट।
हाँ, अब आपका सवाल बताइए।
जनवरी सीरीज की वॉलेटिलिटी दो हज़ार पॉइंट,
जनवरी सीरीज आ, कोई अच्छी खबर नहीं है, आमतौर पर जनवरी सीरीज खराब रहती है डेटा के लिहाज से।
जी, करेक्ट,
पिछले ग्यारह साल के डेटा में से सात बार जनवरी सीरीज नेगेटिव बंद हुई है और सात बार में भी तीन बार छः छः परसेंट गिरी है और दो बार तीन तीन परसेंट, यानी कि गिरते तो धड़ाम से ही गिरते हैं।
यस जी जी
लेकिन इस जनवरी सीरीज को थोड़ा अलग से देखना होगा और पिछले डेटा को भी, क्योंकि पहले ऐसा होता था कि बजट आपका फरवरी के अंत में आता था तो फरवरी सीरीज में एक्शन ज़्यादा होता था।
हम्म जी यस सर जी।
अब आपका बजट फरवरी पहली फरवरी को आ जाता है। तो जब से मैंने एग्जैक्टली वो नहीं देखा किस साल से ऐसा हुआ है, दो हज़ार अठारह से हुआ, तो दो हज़ार अठारह के बाद की जनवरी सीरीज़ के एक्शन को देखना ज़्यादा ज़रूरी।
I think दो हज़ार अठारह से हुआ था या ऐसा था, हाँ के डेटा जी
तो दो हज़ार अठारह के बाद का आप देखोगे तो उतना आ, मतलब दो हज़ार सत्रह में ही मेरे ख्याल से, हाँ, सो आ, उसके बाद से जनवरी सीरीज़ ने थोड़ा ठंडा ही प्रदर्शन किया।
वैसा नहीं है। सत्रह I think, सत्रह या अठारह उसी वही था। हाँ हम्म थोड़ा ठंडा पड़ गया, करेक्ट
सो जनवरी सीरीज़ से कोई बहुत बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद नहीं है, माफ़ कीजिएगा फरवरी सीरीज़ से फरवरी सीरीज़ से बहुत बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद नहीं है।
जी। फरवरी
लेकिन हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि फरवरी की सीरीज़ में आ, पिछले साल स्पेशली ग्यारह परसेंट का बड़ा मूव आया, तो अगर एवरेज निकालेंगे तो सारी एवरेज की, हाँ, तो बेसिकली बात वही है, मेक और ब्रेक बजट है फरवरी सीरीज के लिए।
हम्म कुछ ज़्यादा ही बड़ा मूव आ गया था, हाँ सब चेंज हो गया जी। हाँ करेक्ट,
तो फरवरी सीरीज के लिए आपके लिए नो डाउट बजट का असर आप दो दिन तक देखते हैं, उसके बाद वो सेटल हो जाता है और बाद में हम कहते हैं ग्लोबल मार्केट्स इंपॉर्टेंट हैं भी, लेकिन बजट आपके लिए बेस बना देता है।
हम्म यस सर,
आपको तेजी का बेस बनाना है या मंदी का बेस बनाना है वो बजट से हो जाता है, और उसके बाद बजट पर जो बा, बाजार डायरेक्शन लेता है वो पूरे फरवरी सीरीज का रहता है।
बजट से हो जाता है, राइट सर
सपोज हम हल्के जा रहे हैं, बजट अच्छा आया या बजट में कुछ खराब नहीं आया, बाजार को पसंद आ गया, आप एक दिन दो दिन बढ़ेंगे, सेट हो जाएंगे, उसके बाद आपकी सीरीज सेट है।
जी, करेक्ट,
फिर ग्लोबल मार्केट्स के दम पर वहां से आप ट्रेड करेंगे। फॉर एग्जाम्पल आप बजट में जा रहे हैं सत्रह हज़ार एक सौ पर ही, जहां पर आप हैं, बजट ठीक लगा, सत्रह पाँच सौ हो गए, सत्रह छः सौ हो गए, वहां पर आप सेट हो गए।
हम्म जी,
अब आपके लिए बेस बन गया कि सत्रह हज़ार के नीचे आपको नहीं जाना है।
बेस बन गया, Correct sir,
समझिए बजट खराब आया, आप सोलह सोलह चार सौ सोलह पाँच सौ हो गए, तो आपके लिए बेस बन गया, आप सत्रह हज़ार के ऊपर अब नहीं जाएंगे। सो मेरे ख्याल से बजट इस सीरीज का बेस बना देता है और उसके बाद आप ग्लोबल संकेतों पर ट्रेड करते हैं।
समझ गया,
तो जो डेटा है, दो तीन डेटा बेहद इंटरेस्टिंग है दीप, जो बताना चाहता हूँ।
हम्म yes sir,
पहली चीज़ तो ये कि जनवरी सीरीज में, माफ कीजिएगा फरवरी सीरीज में जो रोल ओवर्स हुए हैं <coughs> वो निफ्टी में काफ़ी कम है, सिर्फ पचहत्तर परसेंट के रोल ओवर हैं, जो कि तीन महीनों की एवरेज इक्यासी परसेंट है।
correct sir
पिछले महीने में उनासी परसेंट हुए थे उसके मुकाबले में, यानी कि निफ्टी को लेकर कॉन्फिडेंस कम है।
जी,
लेकिन बैंक निफ्टी को लेकर कॉन्फिडेंस पूरा है, चौरासी परसेंट के आसपास के रोल ओवर जो एवरेज रोल ओवर्स के आसपास, यानी कि बैंक निफ्टी में लॉन्ग पोजिशन रोल ओवर हुई है, निफ्टी में शॉर्ट पोजिशन रोल ओवर हुई अगर हुई तो।
करेक्ट
निफ्टी का ओपन इंटरेस्ट एक करोड़ दो लाख शेयरों का है, जो कि ठीक है, थोड़ा सा बढ़कर आया है, शॉर्ट साइड पर ज़्यादा है। जनवरी सीरीज में, माफ कीजिएगा फर बार बार मेरा जनवरी सीरीज दिमाग में आ रहा है, फरवरी सीरीज में एक सबसे बढ़िया और सबसे काम का आंकड़ा मैं आपको बताना चाहता हूं।
जी सर,
तो पहला जो आज जो मेरा पहला सेंटेंस है कि जहां खुले वहीं खरीदिए।
करेक्ट,
गैप से खुले तो ज़्यादा खरीदिए, जितना ज़्यादा गैप से खुले उतना ज़्यादा खरीदिए।
करेक्ट
उसके पीछे एकमात्र कारण है, सबसे बड़ा कारण, एफ I की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन जो फरवरी सीरीज की शुरुआत में वो है तैंतीस परसेंट पर।
जी जी तैंतीस परसेंट जी,
कल हम चौवालीस परसेंट पर थे, चौवालीस से और घटकर तैंतीस परसेंट पर आ गई।
और घटकर तैंतीस आ गई। हाँ
अब लास्ट टाइम तैंतीस परसेंट या इससे कम कब थी?
जी,
ये थी मार्च दो हज़ार बीस में, माफ कीजिए अप्रैल दो हज़ार बीस में, जब हमने अप्रैल दो हज़ार बीस में सीरीज की शुरुआत की, यानी कि मार्च की सीरीज जो हमने रोल ओवर की थी तीस परसेंट थी।
वाह, अप्रैल दो हज़ार, हाँ हाँ, करेक्ट करेक्ट, राइट,
अब मुझे आप बताओ, खाली मेरा एक सवाल ही है कि ठीक है सब खराब है दुनिया में, ब्याज दरें बढ़ने वाली है, अमेरिका में बैलेंस शीट भी वो कम करेंगे, बॉन्ड भी बेचेंगे, महंगाई भी बढ़ रही है, हमारे यहाँ भी सब समस्या है, एफ I भी बेच रहे हैं, लेकिन क्या हम मार्च दो हज़ार बीस में कि जब सब कुछ ठप था, सब कुछ बंद था, सब कुछ खराब था, नो डाउट मार्च दो हज़ार बीस में निफ्टी भी ये नहीं था, लेकिन गिरे हम बारह हज़ार से थे, बारह हज़ार चार सौ से गिर के साढ़े सात हज़ार पहुंचे और तब ये था।
हम्म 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 नहीं सर, बिल्कुल ना ना, हम्म जी, correct sir, yes sir, yes sir,
फर्क एक ही है बस दीप, यही कि मार्च दो हज़ार बीस के लेवल अलग थे, ये लेवल अलग है।
जी जी, Correct sir,
तो लेवल के हिसाब से वहाँ कंफर्ट नहीं है, लेकिन इतना खराब मूड माहौल नहीं कि हम आ, मतलब बिल्कुल मतलब एफ I सिर्फ तैंतीस परसेंट लॉन्ग पे जा रहे हैं।
जी, सिर्फ तैंतीस परसेंट, हम्म जी,
तैंतीस परसेंट पे लॉन्ग पे जाने पे आपके पास दो ही ऑप्शन है, या तो आपने इंडिया को ऐसा मार्केट समझा कि हाँ आज के बाद हमें यहाँ नहीं नहीं पैसा लगानी है, तब तो आप जीरो करके thank you very much निकल गए, हमने पैसा बना लिया साढ़े सात आठ हज़ार पे।
करेक्ट, निकल गए,
खैर वो उस समय भी एफ I जी बेच रहे थे, घरेलू फंड ने खरीदा है, तो कोई ऐसा तो है नहीं कि इन्होंने कोई नीचे में बहुत खरीदा हो।
हम्म जी, करेक्ट,
सो एक तो ये कि आप बेच के निकल गए, अब हमें वापस नहीं आना, ऐसा तो कोई एफ I बहुत ज़्यादा होंगे नहीं, हार्डली कोई मिल जाए, सबको इंडिया स्टोरी पे भरोसा है, भाव से किसी भी रीजन से उनको प्रॉफिट बुकिंग करनी थी कर दी।
हम्म हम्म जी जी, एब्सोल्युटली
अब इंडेक्स में लॉन्ग पोजीशन ही आपकी कम है। एक ही चीज़ इसमें और है, लॉन्ग पोजीशन इंडेक्स में कम हो गई है, स्टॉक्स अभी भी उनके पास हैं।
जी, हम्म करेक्ट,
सो पॉजिटिव आप देखेंगे तो क्या है कि इंडेक्स तो और नहीं बेचेंगे, अगर इंडेक्स नहीं बेचेंगे तो इंडेक्स पे तो प्रेशर कम पड़ा, स्टॉक रिलेटेड जो सेलिंग है वो तो आ सकती है, उसको आप मना नहीं कर सकते।
हम्म आ सकती है जी,
लेकिन इंडेक्स के लिहाज से अगर आप मार्च के बाद अप्रैल के बाद अभी लोएस्ट लेवल पर जा रहे हैं, जो सबसे मतलब लोएस्ट ओपन इंटरेस्ट पे हमने सीरीज की शुरुआत की थी वो थी आ, मार्च की, जो चौदह परसेंट एफ I long थे, आ, फरवरी में सत्रह परसेंट है और अप्रैल में तीस परसेंट।
हम्म राइट, तीस परसेंट
तो अप्रैल दो हज़ार बीस के बाद अभी आप वापस वहां आ गए, लगभग दो साल बाद में आप इतनी लोएस्ट पोजीशन और वहां से तेजी हुई है,
वापस वहाँ पर आना, करेक्ट, हुई है ज़बरदस्त तेजी हुई है, वहाँ से तो बॉटम से हुई थी,
करेक्ट। तो एक सबसे बड़ा कारण है कि एफ I index level पर बहुत हल्के हैं। अब स्टॉक्स कितना बेचते हैं ये तो एक अलग बात है, बट स्टॉक्स भी बेचने में क्या है, जो शॉर्ट टर्म फंड्स हैं, हेज फंड्स हैं, trading करने वाले फंड्स हैं, वो बेच रहे हैं, वो बेच सकते हैं।
बहुत हल्के जी जी,
लॉन्ग ओनली फंड्स <coughs> वो इन लेवल पर आकर बेचेंगे, इसकी संभावना कम है।
हम्म संभावना कम है,
सो, मेरे ख्याल से आज के लिए इस सीरीज की शुरुआत करने के लिए सबसे बड़ा ट्रिगर ये है कि जिनसे सबसे ज़्यादा डर है वही हल्के हैं।
हम्म वही हल्के हैं। चलिए, तो ये एक बड़ी राहत की बात आ रही है। पर एक बात है सर, नई सीरीज़ की शुरुआत है, सेटअप भी आप समझा रहे हैं, ग्लोबल वॉलेटिलिटी रुकने का नाम नहीं ले रही है और जो आप पॉइंट मेक कर रहे थे पिछले कुछ दिनों से, ऊपरी स्तरों पर अमेरिकी बाजार नहीं टिक रहे हैं। कल भी क्लोजिंग के समय हमने देखा अमेरिकी फ्यूचर्स पॉजिटिव थे, अच्छी शुरुआत हुई, बट सेकंड हाफ में वही सेम स्टोरी कल भी प्ले आउट होती हुई दिखी।
कैसे डिसाइड करें दीप कि दो दिन नीचे खुलकर दिन के हाईएस्ट पॉइंट पर इस हफ्ते में, दो दिन ऊपर खुलकर दिन के लोएस्ट पॉइंट पर, अब क्या समझे इससे?
जी, क्या समझे सर?
तो मैं एक ही चीज़ समझता हूँ कि मुझे तो जो समझ में आता है बेस फॉर्मेशन हो रहा है, और बेस फॉर्मेशन इसी तरह से होता है जब एक्सट्रीम वॉलेटिलिटी होती है।
हम्म हाँ, राइट,
सो अनलेस कि कुछ नए लेवल तोड़ दे तब तो ये कि हम यहाँ नहीं रुक रहे।
हम्म
अब इस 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 चार दिनों की वॉलेटिलिटी के बाद अमेरिकी बाजारों को मन बनाना जरूरी है, और वो मन या तो आज ही बन जाएगा, आज नहीं बना तो सोमवार तक, कि इन्हें इन्हें अगर बाउंस देना है अमेरिकी बाजारों को तो आज या सोमवार का दिन बेस्ट है।
हम्म हम्म ओके, हम्म राइट,
और अगर आज या सोमवार में बाउंस नहीं आता है तो फिर thank you very much है, फिर आपका नैस्डैक बीस परसेंट तक तो आराम से जाएगा ही जाएगा, जो उसके बहुत करीब पहुंच भी रहा है, सत्रह तो हो ही गया खैर।
नहीं आता, सत्रह तो हो ही गया। हाँ, हम्म
हो सकता है फिर नैस्डैक बीस परसेंट के आसपास गिरकर दो तीन परसेंट और गिरकर रुक जाए, फिर डाउ में धुलाई हो।
हाँ <laughs> ये भी हो सकता है, करेक्ट,
ये हाँ, सो मेरे ख्याल से अगर अमेरिका के लिए आज मंडे दो सेशन सबसे क्रूशियल है।
हम्म हम्म
मेरा भरोसा अमेरिका में रिकवरी पर है, मैं तेजी की तरफ देख रहा हूँ।
राइट, जी,
इसलिए नहीं कि मुझे बहुत करेक्ट हो गया है या मुझे बहुत अच्छा समझ में आता है कि अब सब कुछ, ये सब कुछ भी नहीं, सिर्फ इसलिए कि चार दिन की एक्सट्रीम वॉलेटिलिटी मुझे इस बात की इशारा करी कि बेस फॉर्म में, बॉटम फॉर्मेशन नहीं बोल रहा, बेस फॉर्म में, बेस और बॉटम में बड़ा फर्क है।
फर्क है
ये बेस बनाने की कोशिश हो रही है, बॉटम तो बनने के बाद पता चलता है, बेस बनते वक्त पता चलता है।
जी, राइट,
फर्क इतना है कि कब बेस बन रहा है आपका। तो अब बेस मजबूत बन गया कूद जाएंगे, बेस ढीला रहा गिर जाएंगे,
हम्म हम्म गिर जाएंगे, अंडरस्टूड, हम्म
है ना। बॉटम कब, जब नीचे से आप कम से कम दो या तीन परसेंट ऊपर आ जाएंगे तो आप मानेंगे कि बॉटम है, कि हाँ बन गया।
जी, बन गया,
सो, इसलिए मेरे ख्याल से आज निन्यानवे परसेंट आज ही अमेरिका बता दे, आज वीकली क्लोजिंग है, नहीं तो सोमवार तक तो आपको समझ में आ जाएगा कि अमेरिकी बाजारों को यहाँ रुकना है कि नहीं रुकना है। अगर नहीं रुके तो फिर डाउ जाएगा जोर से, फिर नैस्डैक नहीं जाएगा, लेकिन उसकी संभावना मुझे कम दिखती है।
डाउन जाएगा, कम दिखती
सो, ठीक है, एक्सट्रीम वॉलेटिलिटी है, डॉलर इंडेक्स आपका कितना अठारह महीने के हाई पे आ गया, डॉलर इंडेक्स बढ़ेगा तो नेचुरली बाकी कमोडिटीज़ पे, इक्विटी मार्केट पे थोड़ा दबाव रहता है।
जी सर,
प्रॉब्लम दीप क्या है, सभी वॉलेटाइल हो रहे हैं।
यस सर,
ये अठारह सौ चालीस वाला गोल्ड सत्रह सौ नब्बे पचानवे हो गया डॉलर एक दिन, मतलब बढ़ने में गिरने में, बोलो ना, धीमे धीमे हर चीज़ मैकेनिकल होती जा रही है,
एक दिन में, हम्म सेम जो मशीन ट्रेड यहाँ पर है वो वहाँ पर भी है।
मार्केट से लेकर मार्केट से लेकर रिश्ते। <laughs>
<laughs> भारी बात बोल दी सर आपने सुबह सुबह।
कभी कभी बोल देना चाहिए हम, हाँ, वो कई बार है ना वो मस्ती मजाक में भी सीरियस बात कर लेनी चाहिए। So anyway, so mechanical market है, मशीन वाले हैं, यहाँ इमोशंस खत्म हो रही है धीमे धीमे मार्केट में, सो इसलिए वॉलेटिलिटी बढ़ रही है।
हम्म मशीन वाले, करेक्ट, तो वैसे ही क्वालिटी बढ़ रही है, ये थोड़ा लर्न करना पड़ेगा इसके साथ रहने के लिए।
सीख रहे हैं दीप, ये यही सीख रहे हैं, पिछले साल डेढ़ साल में यही सीखा है कि मशीन trading के ज़माने में मार्केट के मुंह को पुराने ज़माने में जो पढ़े थे हमने और समझे थे और देखे थे, हर फॉल हर राइज नई चीज़ सीखा था।
जी, नहीं रीच है,
और इस वाले में तो जो मार्च दो हज़ार बीस से अभी तक की जो लर्निंग है, कई बार ऐसा लगता है पच्चीस साल तो पहले ऐसे ख़राब ही किए, सीख तो अब रहे हैं।
ट्रू, अब रहे, करेक्ट सर।
<laughs> एग्जैक्टली।
तो चलिए बढ़िया है, बट एक अच्छी बात है आपकी कमेंट्री सुनते सुनते एस जी एक्स निफ्टी भी सुधर कर अब एकदम पॉजिटिव टेरिटरी में आने की तैयारी दिखा रहा है। तो चलिए सर करते हैं इस सीरीज की शुरुआत। आज की शुरुआत बताएं संकेत सर आज के।
ग्लोबल संकेत मैंने न्यूट्रल रखे हैं, मैंने नेगेटिव नहीं रखे हैं, मुझे न्यूट्रल ज़्यादा दिख रहे हैं।
हम्म
हाँ, मुझे ऐसा कोई बहुत ख़राब नहीं दिख रहा, जितने ख़राब हैं उतने ही हैं। एफ I के संकेत नेगेटिव साइड पर हैं, घरेलू फंड्स नेगेटिव पॉजिटिव हैं, वायदा कारोबार के संकेत न्यूट्रल से हल्के पॉजिटिव साइड पर हैं।
राइट, उससे ज़्यादा नहीं। हम्म हम्म हम्म
और ये भी मैं आपको विस्तार से थोड़ा बताऊंगा कि क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ।
जी,
सेंटीमेंट न्यूट्रल है, न्यूट्रल से हल्का सा पॉजिटिव हो रहा है, हल्का सा।
हल्का सा, ओके।
<coughs> ट्रेंड न्यूट्रल है, न्यूट्रल से हल्का सा नेगेटिव साइड पर है।
हम्म अभी भी हम्म
निफ्टी सोलह नौ सौ पचहत्तर सत्रह हज़ार पच्चीस, ये आपके लिए तुरंत सपोर्ट का काम करेगा आज के लिए।
जी
इसके नीचे गए तो सोलह आठ सौ पच्चीस, सोलह आठ सौ पचहत्तर स्ट्रॉन्ग बाय जोन बनकर आएगा। ऊपर सत्रह एक सौ पचहत्तर, सत्रह दो सौ पचहत्तर, ये सौ पॉइंट की रेंज है जो रुकावट का काम करेगी और इसके पार सत्रह तीन सौ, तीन सौ पचहत्तर तक की तैयारी हो सकती है। और अगर आज दिख जाए तो मुझे आश्चर्य नहीं होगा।
हम्म
अगर बाजार आज सरप्राइज करना है तो मेरे ख्याल से पॉजिटिव साइड पर आज सरप्राइज मिलना चाहिए, शॉक नहीं, ऐसा मैं सोचता हूँ।
आज अगर पॉजिटिव, <laughs> होपफुली, फिंगर्स क्रॉस्ड, ठीक है।
हाँ, ऐसा मुझे लगता है। तो मैं मैं आ, इसलिए मैं अगर आज आप मेरे और दीप के कलर से भी कुछ अंदाज़ा लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
हम्म एब्सोल्युटली <laughs> प्लेजेंट है बिल्कुल।
<laughs> ग्रीन के बेहद नज़दीक है हम। ओके, ऊपर में सत्रह हज़ार एक सौ पचहत्तर, दो सौ पचहत्तर, सत्रह तीन सौ, तीन सौ पचहत्तर प्रॉफिट बुकिंग जोन है। अब आइए बैंक बैंक निफ्टी, हाँ सैंतीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, सैंतीस हज़ार सात सौ पचास, बहुत नज़दीक के सपोर्ट दिए हैं दीप मैंने, ज़्यादा दूर के दिए नहीं, क्योंकि मैं बैंक निफ्टी को लेकर बहुत कॉन्फिडेंट हूँ।
हम्म
और जो रिजल्ट्स आए हैं आर बी एल वगैरह के, जो रिजल्ट्स आ रहे हैं पी एन बी के, जो केनरा बैंक के हमने देखे हैं बैंक निफ्टी पे, और हमारा ये स्टैंड बहुत क्लियर रहा जनवरी सीरीज से कि सिर्फ और सिर्फ बैंक्स खरीदना है।
हम्म एब्सोल्युटली ज़बरदस्त जी। हम्म
banks, N B S N B F C ये दोनों ही लीड करेंगे और वो होता दिखा।
लीड करेंगे,
पूरी जनवरी सीरीज उन्होंने लीड किया है और अभी भी कर रहे हैं।
हम्म कर रहे हैं,
तो सैंतीस हज़ार दो सौ पच्चीस, सैंतीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर स्ट्रॉन्ग बाय जोन है, अगर वहाँ आता है तो आएगा नहीं।
हम्म
ऊपर में अड़तीस तीन सौ पच्चीस, अड़तीस चार सौ पचहत्तर हल्की फुल्की रुकावट है और अड़तीस छः सौ, अड़तीस सात सौ पच्चीस प्रॉफिट बुकिंग जोन है। अड़तीस हज़ार आठ सौ पचपन इस रनअप में हमने हाई बनाया है बैंक निफ्टी में अठारह जनवरी को, वहाँ तक बैंक निफ्टी की जाने की तैयारी हो सकती है।
हम्म हम्म
तो आपको अगला प्रॉफिट बुकिंग का जो बड़ा जोन है जहाँ पर जाकर आप अटकें अटकेंगे वो अड़तीस छः सौ से अड़तीस आठ सौ पचास है, वहाँ तक तो रास्ता दिख रहा है जाने की एक बार बैंक निफ्टी की तैयारी।
ओके, रास्ता दिख रहा है,
और पूरा मतलब आ, गोला बारूद है बैंक निफ्टी के पास वहाँ तक जाने के लिए।
तैयार है। हाँ, कल की रिकवरी ने तो दिखाई दिया था सर, रेडी है,
हाँ, एमिशन है। हाँ, कल वो लीडरशिप वहीं से आएगी। अगर आपको मजबूत होना तो उधर ही देखो हंड्रेड परसेंट, ठीक है।
उधर ही देखो, ठीक है।
पॉइंट trading रेंज सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार एक सौ पचहत्तर छोटी वाली है, नीचे खुले खरीदना ही है।
trading रेंज हम्म
सोलह हज़ार आठ सौ पचहत्तर, सत्रह हज़ार दो सौ पचहत्तर मीडियम, सोलह आठ सौ पच्चीस, सत्रह तीन सौ पचहत्तर बड़ी रेंज बैंक निफ्टी। सैंतीस हज़ार सात सौ, सैंतीस हज़ार तीन सौ पच्चीस, अड़तीस हज़ार तीन सौ पच्चीस माफ़ कीजिएगा, छोटी रेंज है।
सैंतीस पाँच सौ पचहत्तर अड़तीस चार सौ पचहत्तर मीडियम है और सैंतीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर से लेकर अड़तीस हज़ार छः सौ बड़ी रेंज है। थोड़े लेवल्स आड़े टेढ़े हैं, आपको नोट करने पड़ेंगे या याद रखने पड़ेंगे, लेकिन जिस तरह की बड़ी वॉलेटिलिटी बैंक निफ्टी में होती है उसके हिसाब से लेवल्स मुझे देने पड़ते हैं। इंट्राडे की वॉलेटिलिटी तो आप देख ही रहे कितनी ज़्यादा होती हुई दिख रही है। अब आइए कुछ और डेटा आपको बता दूँ। एफ I की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन तो हम बात कर ही चुके हैं दीप, चौवालीस परसेंट से घटकर तैंतीस परसेंट, और सबसे बड़ा एक पॉजिटिव आज के लिए कि होगा तो बेचोगे <laughs> नहीं तो क्या बेचोगे, स्टॉक्स बेच लो, स्टॉक्स लेने के लिए तो हमारे फंड तैयार खड़े हैं।
करेक्ट, क्या बेचोगे?
इंडेक्स कौन खरीदे इनका?
एग्जैक्टली.
इंडेक्स तो हमारे लोकल फंड खरीदते नहीं, इंडेक्स तो हमारे ट्रेडर्स को ही खरीदना होता है।
नहीं खरीदते, करेक्ट,
सो इसलिए इंडेक्स अगर आप नहीं बेचेंगे तो बाकी चीज़ें तो संभाल लेंगे, दिक्कत नहीं है, पहली चीज़।
संभाल लेंगे, ठीक है,
दूसरी चीज़ एक और है दीप, अब पंद्रह पंद्रह बीस बीस परसेंट I T सब गिर चुके हैं, छः स्टॉक है निफ्टी में I T के, हैवी वेट है, वो कितना गिरा होगा?
करेक्ट, सारे
सामने पैंतालीस सौ रुपये में टी सी एस लेने को तैयार खड़ा है मैनेजमेंट बायबैक में, अब छत्तीस सौ रुपये पे
जबरदस्त नतीजे,
इतने शानदार रिजल्ट, ब्लाइंड बाय है T C S, blind buy, दिमाग लगाए बगैर।
blind buy, correct,
पंद्रह परसेंट का करेक्शन टाइम लगा सकता है, आज आप लोग कल बड़े जरूरी नहीं है।
hmm
मैं फिर कहूंगा जिन लोगों को टी सी एस बायबैक के लिहाज से खरीदना, छत्तीस सौ पचास
blind buy,
blind bye, कोई सोचने की जरूरत ही नहीं है।
करेक्ट,
अगर आप टी सी एस खरीद कर उसे होल्ड करके पोर्टफोलियो में डीमेट में रख के पैसा नहीं बना सकते तो फिर आपको मार्केट में रहना ही चाहिए, मतलब फिर ये मार्केट आपके लिए नहीं है।
hmm करेक्ट, correct, true,
छत्तीस सौ पचास में सामने पैंतालीस सौ रिटेल में जो रेशियो आएगा आराम से आपका आठ दस परसेंट बन जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, पाँच परसेंट भी बना तो क्या बुरा है।
कुछ नहीं, हम्म
सो, मेरे ख्याल से ये एक, अब I T share भी कुछ कुछ ऐसे हैं जो इन लेवल्स पे आ गए, नो डाउट I T में वो तेजी नहीं बनेगी जो आपने दो हज़ार इक्कीस में देख ली।
जी
दो हज़ार बाईस I T का साल नहीं है वैल्यूएशंस के लिहाज से, सत्तर अस्सी के मल्टीपल में, लेकिन कुछ कुछ शेयरों में आपको अच्छे मौके मिल रहे हैं।
जी बिल्कुल,
सो, एक तो ये हो गया। दूसरा पुटकॉल रेशियो दीप जो सीरीज की शुरुआत में है वन पॉइंट जीरो नाइन, बहुत कंफर्टेबल है।
हम्म हम्म
आमतौर पर सीरीज की शुरुआत में आप एक बीस, एक पच्चीस, एक तीस के पुटकॉल रेशियो पर करते हैं, यहाँ पर वन पॉइंट जीरो नाइन का पुटकॉल रेशियो, यानी कि आप कोई बहुत भारी नहीं है लॉन्ग साइड पर, हेवी नहीं है, बहुत बैलेंस्ड है, तो वो भी एक आपके लिए अच्छा संकेत है। विक्स एक परसेंट बढ़ाए तो घटाए तो कोई खास बात नहीं।
ठीक है सर। पोजीशंस पर आए फिर क्या करना है मौजूदा पोजीशंस में?
देखिए वैसे स्टॉप लॉस दीप थोड़ा दूर का निकल कर आता है मौजूदा पोजीशन के लिए, इंट्राडे बेसिस पे सोलह हज़ार आठ सौ के आसपास का आता है, वो बहुत दूर हो जाएगा, इसलिए मैंने सत्रह हज़ार को बड़ा लेवल माना है और उसके थोड़ा सा नीचे सोलह हज़ार नौ सौ पचहत्तर का स्टॉप लॉस रखा है।
हम्म
क्लोजिंग बेसिस पे कल हमारा स्टॉप लॉस सत्रह एक सौ पचास का था जो ट्रिगर हो गया।
जी,
अगर किसी ने क्लोजिंग बेसिस पे निफ्टी दिया तो उसका ट्रिगर होगा। अब आज आप सोलह नौ सौ पचहत्तर का ही रख लें, अगर सत्रह हज़ार के नीचे बंद होता दिखे तो फिर निफ्टी में आपको लॉन्ग पोजिशन कम कर लेनी चाहिए, इसमें कोई डाउट नहीं।
कम कर लेनी चाहिए, ठीक है सर।
अगर आप बैंक निफ्टी का स्टॉप लॉस देख रहे हैं, मैं बहुत छोटा स्टॉप लॉस दे रहा हूँ दीप, सैंतीस पाँच सौ का। अब वैसे तो पाँच सौ पॉइंट दूर है, लेकिन छोटा इसलिए बैंक निफ्टी की वॉलेटिलिटी को देखते हुए, तो सैंतीस पाँच सौ के नीचे अगर आप बंद होते हैं या दिन के दौरान जाते हैं तो एक बार अपनी लॉन्ग पोजीशन को हल्की कर लें और नीचे में फिर से एंटर करने के बारे में सोचें।
शॉर्ट अगर आप हैं तो आपके लिए स्टॉप लॉस निफ्टी में इंट्राडे का मैं छोटा दे रहा हूँ सत्रह हज़ार दो सौ का, ताकि आपकी रिस्क ऊपर की कम हो जाए। क्लोजिंग बेसिस पे हमने सत्रह हज़ार तीन सौ छः की क्लोजिंग देखी है, सॉरी सत्रह दो सौ सतहत्तर की क्लोजिंग देखी है दो दिन पहले, उसके ऊपर सत्रह तीन सौ तीन सौ पच्चीस के ऊपर जाकर बंद होता है तो आपको अपनी शॉर्ट पोजीशन काट लेनी चाहिए।
जी जी काट लीजिए,
तो इंट्राडे सत्रह दो सौ, क्लोजिंग सत्रह तीन सौ पच्चीस, ये आपके लिए निफ्टी पर स्टॉप लॉस होगा। वही बैंक निफ्टी पर स्टॉप लॉस एक ही है अड़तीस हज़ार दो सौ। कल का हाई निकालता है तो आप शॉर्ट पोजीशन काट लें और निकालेगा और निकालेगा, हाँ काट लें आप पोजीशन, सिंपल सी बात है।
निकालेगा निकालेगा, ठीक है, अंडरस्टूड सर। चलिए ये मौजूदा पोजीशंस बाय the way बात करते करते एस जी एक्स निफ्टी अब पॉजिटिव हो गया सर, तो हो गया।
हो गया।
आप वो मत बोले करिए गैप डाउन वाली बात, <laughs> वो नहीं मानता फिर बाजार उसके बाद।
मेरे हिसाब से तो कल के हाई पे ऊपर खुलना चाहिए,
अच्छा, उतना मजबूत <laughs> डेटा बहुत स्ट्रॉन्ग है।
डेटा बहुत स्ट्रॉन्ग।
चलिए, तो अच्छी शुरुआत आ रही है। आपसे ऑफकोर्स जानेंगे भी नौ बजकर आठ मिनट पर एग्जैक्टली कि क्या करना है ऊपर का।
एस जी एक्स साढ़े छः बजे से शुरू करता है, हमारा कवरेज साढ़े छः से शुरू करता है, कम से कम सिंगापुर वालों को सही गाइडेंस मिले।
जी, साढ़े छः साढ़े छः से करेक्ट, और उन्हें थोड़ा मजे लेने दीजिए सर <laughs> हमारे बाजार तक।
<laughs> सही बात है, बिल्कुल ठीक है।
ठीक है, तो एस जी एक्स हो गया पॉजिटिव। नई पोजीशंस के लिए बताएं आप।
खरीदे निफ्टी सोलह आठ सौ पचहत्तर सत्रह हज़ार रेंज अगर आता है उस रेंज में, चांसेस तो कम है, अब तो ये ग्रीन में भी हो रहा है, बट आजकल की वॉलेटिलिटी को देखते हुए किसी चीज़ के लिए हम मना नहीं करते, आने में आ भी सकता है।
जी बिल्कुल
अगर आए इस रेंज में तो खरीदिएगा ज़रूर। सोलह हज़ार आठ सौ के स्टॉप लॉस के साथ में टारगेट सत्रह एक सौ, एक सौ पचहत्तर, दो सौ पचहत्तर, तीन सौ, ये चार टारगेट छोटे बस ठीक है।
ठीक है,
लेकिन ये ट्रेड ठीक नहीं है, सही वाला ट्रेड अब आ रहा है आपके सामने। एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए खरीदारी करने की राय है और स्टॉप लॉस है सत्रह हज़ार से थोड़ा सा नीचे सोलह नौ सौ पचहत्तर, इसको नोट कर लो आप, ठीक है।
हम्म
टारगेट सत्रह एक सौ पचहत्तर छोटा वाला जहां आप खुलेंगे, दो सौ पचहत्तर तीन सौ मीडियम टारगेट है, तीन सौ पचहत्तर चार सौ चार सौ पचहत्तर तक के टारगेट के लिए आपको निफ्टी में खरीदारी करनी है। स्टॉप लॉस ट्रेल करते चले जैसे जैसे ऊपर जाए। अब आइए बेचने के लिए, बेचना कहाँ है ये ट्रिकी है थोड़ा सा।
अंडरस्टूड,
दो सौ पचहत्तर तीन सौ की रेंज में बेचना है, ये आखिरी रेंज है बेचने की। अगर इसके पार निकल गया तो बेचना भी नहीं है, फिर बाद में तो वो स्टॉप लॉस ही आपका ट्रिगर करेगा।
बेचना नहीं है, करेक्ट करेक्ट जी,
आपके पास दो ऑप्शन है दीप, एक तो छोटा सा सत्रह तीन सौ पच्चीस का स्टॉप लॉस लगा लें और एक दूसरा बड़ा सा सत्रह चार सौ का, दोनों में से कोई भी स्टॉप लॉस लगाएं।
हम्म
दो सौ पचहत्तर तीन सौ में एक चांस ले सकते हैं बेचने का।
हम्म
नीचे का टारगेट जो बनेगा वो सत्रह दो सौ, एक सौ पचास छोटे टारगेट, एक सौ और सत्रह हज़ार, बस ज़्यादा टारगेट भी नहीं सत्रह हज़ार तक के लिए।
हम्म ज़्यादा टारगेट ठीक है। Bank Nifty sir, हम्म हम्म
bank Nifty खरीदे सैंतीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर, सैंतीस हज़ार सात सौ पचास की रेंज में आए तो वहाँ खरीद लीजिए।
हम्म
अगर आपको दो सौ ढाई सौ पॉइंट नीचे खुलता हुआ दिखे बैंक निफ्टी तो आपके लिए लपक लेने का मौका है।
जी,
मतलब सात सौ, सात सौ पचास, छः सौ बहुत बढ़िया जगह है आपके लिए खरीदने के लिए।
हम्म हम्म
छोटा स्टॉप लॉस दे रहा हूँ सैंतीस पाँच सौ का।
हम्म
टारगेट जो ऊपर का बनेगा दीप वो बनेगा सैंतीस हज़ार आठ सौ पचास, सैंतीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर दो छोटे टारगेट, अड़तीस हज़ार पचास, अड़तीस हज़ार एक सौ पचास दो मीडियम टारगेट। बस इतने ही, ज़्यादा नहीं दे रहा।
हम्म
क्यों नहीं दे रहा जब मैं बैंक निफ्टी पर इतना बुलिश हूँ?
जी
तो उसकी वजह यह है कि जैसा कल आपको बताया था कि सबसे बेस्ट ट्रेड क्या है, वैसे सबसे बेस्ट ट्रेड अब आपके सामने आ रहा है एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए बैंक निफ्टी का।
हम्म ओके,
एग्रेसिव ट्रेडर्स को बैंक निफ्टी सैंतीस हज़ार सात सौ के स्टॉप लॉस के साथ खरीदना है। टारगेट पहला बनेगा अड़तीस एक सौ पचास का, अड़तीस तीन सौ पच्चीस, अड़तीस चार सौ, ये तो तीन हो गए छोटे वाले टारगेट। इसके बाद वाले टारगेट बहुत इंटरेस्टिंग है, चार सौ पचहत्तर, छः सौ और सात सौ पच्चीस, यहाँ तक बैंक निफ्टी के जाने की तैयारी है।
तैयारी है, क्लियर।
बैंक निफ्टी सिर्फ बैंक और बैंक निफ्टी,
बैंक निफ्टी जाने वाला है, अंडरस्टूड, जबरदस्त मूव आने वाला है।
यस ये लेना है।
हम्म ठीक है, बेचने के तो बता दो।
तो ये आपके लिए। अच्छा, बेचने का तो भूल गए, हाँ एक चांस लेना चाहिए अड़तीस हज़ार छः सौ सात सौ पच्चीस के आसपास, अड़तीस आठ सौ पचास तक भी आप बेच सकते हैं, जिसके जिसका मैं स्टॉप लॉस दे रहा हूँ।
जी
तो चाहे तो अड़तीस नौ सौ, इसको स्टॉप लॉस को अड़तीस नौ सौ कर दो चलो, तो ताकि कभी अड़तीस आठ सौ पचास तक आए तो पचास और वहाँ भी आप बेच सकते हो।
ठीक है,
अड़तीस नौ सौ का स्टॉप लॉस कर लीजिए और टारगेट जो बनेगा अड़तीस पाँच सौ, अड़तीस तीन सौ पचास छोटे टारगेट है, अड़तीस दो सौ, अड़तीस एक सौ पचास और अड़तीस हज़ार पचास ये टारगेट।
हम्म
एक बार इस रेंज में जाने के बाद मैं अड़तीस हज़ार के नीचे की डाउन साइड नहीं देख रहा। ये आपके लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी में खरीदारी के बिकवाली के लिए।
अंडरस्टूड अंडरस्टूड सर। तो चलिए ये है आपके लिए सारी की सारी पोजीशंस। ऑफ कोर्स सीरीज की शुरुआत है तो कोई भी स्टॉक बैन में नहीं है, कल भी नहीं था। uh, बताएं सर, डेटा में कुछ इंटरेस्टिंग निकला है फंड्स के या फिर वायदा कारोबार के?
मैं देख ही नहीं रहा, वो मूड ख़राब होता है।
नहीं देख रहे,
छः हज़ार दो सौ की करोड़ की बिकवाली देखकर तीन हज़ार करोड़ के इंडेक्स बेचे हैं, नौ सौ साठ करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स बेचे हैं, लेकिन हम आ, वो कहते हैं पतली गली से निकल जाते हैं कि ये एक्सपायरी के डेटा है, तो उस दिन एडजस्टमेंट बहुत सारे हैं तो छोड़ो, सब में ओपन इंटरेस्ट घटा है।
बड़ा है। हाँ जी, निकल गए, जाने दो जी,
ये तो मैं बुधवार गुरुवार के डेटा को मतलब एडजस्टमेंट के तौर पे ज़्यादा देखता हूँ तो कुछ नहीं, और इसलिए मैं अट्ठाईस सौ अस्सी करोड़ की घरेलू फंड ने खरीदारी की तो उस पर भी मैं बहुत ज़्यादा ठीक है, ये डेटा हो गया।
थोड़ा
अब आइए आप एफ एन ओ डेटा में।
जी
एफ एन ओ डेटा में एक बहुत इंटरेस्टिंग डेटा बता रहा हूँ अभी, बहुत ही मतलब ज़बरदस्त है, मेरे को समझ में नहीं आया ये कैसे हुआ, क्यों हुआ और किसने किया।
जी सर,
आशीष भी आशीष आशीष भी ध्यान से सुनिएगा आप ये वाला डेटा।
जी सर।
वीकली सीरीज जो तीन फरवरी को ख़त्म हो रही है, highest open interest weekly series का किस लेवल पर है और कितना है।
हम्म हम्म जी
पहली चीज़ तो मंथली सीरीज़ में जो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट होता है किसी एक पुट और कॉल पर, वो आमतौर पर वीकली सीरीज से हमेशा ज़्यादा होता है, एटलीस्ट सीरीज़ की शुरुआत में, क्योंकि एफ आईज वगैरह ये सारे तो मंथली में ज़्यादा ट्रेड करते हैं, तो वो अपनी पोजीशन रोल ओवर ऑप्शंस में उस हिसाब से करते हैं जो भी नई पोजीशन बनाए।
हम्म करेक्ट, मंथली में ज़्यादा करते हैं
कल पहली बार मैंने ऐसा देखा कि वीकली सीरीज़ में पोजीशन ज़्यादा है, मंथली में कम है, और पहली बार ये देखा कि वीकली सीरीज़ की जो रेंज है वो मंथली सीरीज़ के मुकाबले में कहीं ज़्यादा है।
जी।
आप सोच सकते हो कि वीकली सीरीज़ में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट पुट में कहाँ होगा? हम सत्रह हज़ार पर हैं, कहाँ होना चाहिए?
जी,
Any any idea, any guesses?
पाँच सौ पर पुट राइटिंग कर रहे हो, पाँच सौ पे करोगे।
Exactly वही होना चाहिए।
हम्म
पंद्रह हज़ार एक सौ के पुट पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, पच्चीस लाख शेयरों।
पंद्रह एक सौ,
हाँ, ऐसे कौन से महानुभाव है जिनको पंद्रह हज़ार एक सौ दिख रहा है इस सीरीज में, वीकली वाली है।
दो हज़ार पॉइंट वीकली, पाँच दिन में दो हज़ार पॉइंट्स।
हाँ हाँ ठीक है।
हाँ जी,
दूसरा, highest open interest call side में कहाँ हो सकता है? आप सत्रह हज़ार पे अंदाज लगाइए, देखो मत, बिना देखे बताओ। हाँ हाँ सत्रह पाँच सौ छः सौ।
सत्रह पाँच सौ लॉजिकली सत्रह पाँच सौ छः सौ
सत्रह पाँच सौ छः सौ होना चाहिए,
लाइफ टाइम हाई क्या है निफ्टी का?
अठारह छः सौ चार
अठारह छः सौ।
अठारह छः सौ।
हम्म
कहाँ है हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट? उन्नीस हज़ार आठ सौ।
वाह, उन्नीस आठ सौ
हाँ, और अच्छा साइज भी अच्छी है, पंद्रह एक सौ पे पच्चीस लाख है, उन्नीस आठ सौ पे तैंतीस लाख शेयर है।
जी, वाह, बड़े साइज है तो जी।
अब इसमें दो चीज़ें, या तो किसी ने सिंथेटिक ट्रेड बनाया, या फिर या फिर जो दूसरी चीज़ है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, क्या बजट के बाद
हाँ हम्म जी, हाँ बड़ा,
मार्केट इतना बड़ा मुंह दिखा सकता है कि बीस हज़ार की तरफ निफ्टी की तरफ जाने की कोशिश करे या पंद्रह हज़ार की तरफ आने की कोशिश करे, या किसी ने बजट के हिसाब से पोजीशन बनाई है?
पंद्रह हज़ार की तरफ
अच्छा, पोजीशन साइजेबल है और उस लेवल पे तो पुट और कॉल में इतनी लिक्विडिटी हो ही नहीं सकती।
साइजेबल है। Correct sir,
सो, मैं ये नहीं मानूंगा कि इतनी बड़ी इतनी बड़ी मूव आ सकती है। मैं ये मानूंगा कि कोई सिंथेटिक ट्रेड होता है।
करेक्ट,
काफ़ी लोग ये पूछेंगे सर सिंथेटिक ट्रेड क्या होता है, मैं कैसे समझाऊं सिंथेटिक ट्रेड।
हम्म
कई बार क्या होता है कि कॉल और पुट की राइटिंग इस तरीके से की जाती है, कई बार वो प्राइवेट क्लाइंट ग्रुप वाले जो बड़े बड़े प्राइवेट वेल्थ मैनेजमेंट वाले लोग होते हैं ना, वो आ, ऐसे स्ट्रक्चर्ड प्रोडक्ट बनाते हैं जिसमें वो निफ्टी और बैंक निफ्टी का पुट और कॉल ऐसे लिखते हैं जिससे कि उनके एक पर्टिकुलर लेवल के आसपास हेजिंग रहे, ये रहे, वो सारे ट्रेड होते हैं।
जी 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 हम्म करेक्ट हम्म
वो थोड़ा एडवांस चीज़ है, आ, मेरे थोड़े समय में समझाना मुश्किल है।
करेक्ट।
तो मुझे लगता है बड़े मूव अगर कहीं आ जाए तो उसका फ़ायदा है या उसकी आपकी हेजिंग बजट के हिसाब से पंद्रह एक सौ उन्नीस आठ सौ।
I think वो बड़े मूव का फायदा उठाने के लिए उन्होंने करा है। हाँ करेक्ट, ऐसे जबरदस्त सर, चार हजार पॉइंट की रेंज है।
ये ये दीप रात को कल ग्यारह बज के चालीस मिनट पे कि, कितने बजे भेजा था डेटा?
ग्यारह बजे के करीब।
ग्यारह बजे, हाँ ग्यारह चालीस में मेरी नींद उड़ गई है देख के।
नींद आई उसके बाद ये तो देखे आएंगे।
हाँ हाँ मैं बोला ये क्या, मैं सही तो पढ़ रहा हूँ।
हम्म
फिर मैंने सोचा कि देवांशी ने सही तो भेजा है किया ना।
सर मैं भी तीन बार ही चेक किया भेजने के पहले, तभी मैं वही बार बार ही क्रॉस चेक कर रहा था।
हाँ
और हाँ, मैंने भेजा था।
अच्छा, आपने भेजा था कल कुशल? हाँ हाँ, तो मैं वो मैं वही सोचा, मैंने कहा भाई कि सही तो भेजा है कुशल ने, और वो तीन बार चेक किया, गजब का डेटा है।
जबरदस्त
हाँ समझ में आता है। देखते हैं अब आ, इस ये डेटा के बेसिस पे दीप हमें इस हफ्ते सीखना है कि बजट के बाद और जब ये वीकली एक्सपायरी होगी गुरुवार को, तो इस डेटा का रिलीवेंस किस तरह से बनता है, ये समझने वाली चीज, ये सीखने वाली।
जी, हम्म हम्म एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली समझ में आएगा इस बार। ठीक है सर, बैंक निफ्टी के लिए कुछ नहीं ज़्यादा?
बैंक निफ्टी कुछ नहीं ना, है ही नहीं।
ठीक है सर, चलिए अंडरस्टूड। तो इंटरेस्टिंग डेटा बन रहा है बाजार में और देखते हैं चाल कैसी रहेगी।
ओ आ गया कल के हाई पर,
आ गया, हम्म तैयार है दो सौ के पार जाने के लिए।
चलो गुड।
बिल्कुल, तो ज़बरदस्त एक्शन है और एक्शन सिर्फ मार्केट में नहीं, स्टॉक स्पेसिफिक भी आपको रहने वाला है। तो आइए जानते हैं अनिल जी से उनकी आज का स्टॉक ऑफ the day.
O हाँ,
सरप्राइज तो नहीं है सर?
नहीं, सरप्राइज नहीं है, बैंक ही है और आर बी एल बैंक और दो हफ दो दिन से मैं लगातार आर बी एल बैंक की बात कर रहा हूँ एक सौ चालीस से कि ये शॉर्ट कवरिंग कैंडिडेट है, फर्स्ट क्लास, और वो पूत के पैर पालने में दिख रहे थे कि ये भागने को तैयार है।
जी एब्सोल्युटली, हम्म करेक्ट, बिल्कुल लगाएगा जी।
आज तगड़ी दौड़ लगाएगा। उसकी दो बड़ी वजह दीप, रिजल्ट्स अच्छे हैं, तोड़फोड़ नहीं है, लेकिन उम्मीद से बेहतर है मुनाफे।
हम्म
लेकिन जिस बात की चिंता थी, जो विश्ववीर आहूजा साहब गए निकले और जब आर बी आई के एक नॉमिनी आए बोर्ड पे, उसको लेकर ये चिंता थी कहीं कहीं एसेट क्वालिटी गड़बड़ तो नहीं है बैंक की मामला।
एडिशनल डायरेक्टर, हम्म जी,
जो रिजल्ट आए उनमें सबसे बेस्ट चीज़ ही एसेट क्वालिटी आई है।
एसेट क्वालिटी है, एब्सोल्युटली,
तो इसका मतलब ये जो आर बी आई ने कहा कि एक स्मूथ ट्रांजिशन हम देख रहे थे और उसमें आप जरूरत से ज़्यादा घुसिए मत, पढ़िए मत।
हम्म हम्म
तो जो बड़ी चिंता है आर बी एल बैंक को, अच्छा अंडर ओन्ड है, किसी के पास नहीं है, सब बेच के निकल गए।
किसी के पास नहीं, एब्सोल्युटली,
अच्छा, और पिछली सीरीज का सबसे खराब परफॉर्मर रहा है, नहीं उसके पहले वाली का, इस सीरीज का मैं तो बीस परसेंट बढ़ा है।
बिल्कुल, उसके पहले हम्म बीस इक्कीस परसेंट बढ़ा, हाँ करेक्ट
सो हाँ इक्कीस परसेंट। तो कमज़ोर लोग जिन जिन के भाव आते जा रहे हैं वो निकल भी रहे।
करेक्ट,
सो, अब जो एंट्री हो रही है स्ट्रॉन्ग हैंड्स की हो रही है और जो बड़े कंसर्न्स है इस बैंक को लेकर, तो ये स्टॉक इस महीने भी कमाल दिखा सकता है। अगर बाजार खराब ना हो, बैंक निफ्टी खराब ना हो, तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक परफॉर्म करने में आगे रहेगा। और अगर वापस से पुरानी ग्लोरीज दो सौ रुपये के आसपास पहुंच जाए तो बड़ी बात नहीं है।
हम्म बड़ी बात नहीं,
अगर मैनेजमेंट आज कॉन कॉल के बाद ये कंफर्म कर दे कि एसेट क्वालिटी जो इस क्वार्टर में दिख रही है वो आगे भी रहेगी और यही हमारी बुक्स है, कोई चिंता की बात नहीं, इतना बोल देना बस हो गया काम।
हम्म हम्म
बट अभी भी जो रिजल्ट्स आए उसके दम पर आज एक सौ बासठ, एक सौ अड़सठ, एक सौ पचहत्तर ये सारे लेवल से जिनके लिए आपको खरीदारी करनी है और एक सौ पचास का स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। सब कुछ ठीक रहा, मार्केट ठीक रहा, तो ये इवेंचुअली वापस दो सौ रुपये तक जाएगा और उसमें काफ़ी लोगों को रिलीफ मिलेगी, I am sure.
बिल्कुल, अटके हुए निकल आएंगे।
<laughs> ये है।
चलिए, तो आर बी एल बैंक यहाँ पर आप ज़बरदस्त एक्शन एक्सपेक्ट करिए, नतीजे दमदार रहे हैं। आइए फिर जाने और कौन से नतीजे दमदार रहे हैं और आज के लिए आपको किस तरह से ब्रोकरेजेस का केयर क्या राय आ रही है। कुशल साथ ही वरुण और आशीष हैं तैयार। मॉर्निंग कुशल, बताएं ट्रिगर्स और कुछ अपडेट्स, नतीजे।
बिल्कुल, रिजल्ट हैवी डे है दीपांशु, और सबसे पहले निफ्टी में चार कंपनियां Britannia, doctor Reddy's, Kotak Mahindra bank और एल एंड टी के नंबर्स पर नजर रखनी है। साथ ही एफ एन ओ स्पेस से बारह कंपनियां अपने नंबर्स डिक्लेयर करेंगी, जिसमें A U small finance, Atul limited, Bharat electronics, Chambal fertiliser, C G consumer electricals, Dixon tech, Marico, Max financial, Info Edge, Oberoi realty और साथ ही यूनाइटेड ब्रेवरीज और वेदांता अपने नंबर्स डिक्लेयर करती हुई दिखेंगी। कैश सेगमेंट की भी बड़ी सूची है, चुनिंदा नाम है Century Ply, Signity Technologies, Deepak fertilisers, साथ ही ग्रेट ईस्टर्न शिपिंग जैसे स्टॉक्स पर आपको फोकस रखना है। ए बी बी इंडिया और इंटेलेक्ट डिजाइन आज से फरवरी सीरीज की जो शुरुआत है वायदा बाजार में शामिल होते हुए दिखेंगे। भारती एयरटेल प्रेफरेंशियल शेयर जारी करने पर आज बोर्ड बैठक होने वाली है। साथ ही सी एम एस इन्फो सिस्टम का सिस्टम्स का एंकर लॉक इन खत्म होता हुआ दिखेगा और मॉइल के मॉइल पर नजर रखिए, इसका बायबैक आज से खुलता हुआ दिख रहा है और दस फरवरी तक ये बायबैक खुलेगा। छह सौ तिरानवे करोड़ का कुल बायबैक है।
और सिक्सटी सेवन स्टॉक्स जो है वो टी टू टी सेगमेंट में मूव करते हुए दिखेंगे। अदानी विल्मर का I P O पहले दिन का इकसठ परसेंट बढ़ता हुआ दिखा है। Retail subscription one point zero two times हुआ है। दो सौ अट्ठारह से दो सौ तीस रुपये प्रति शेयर का भाव रखा गया है। यहाँ पर आज I P O का दूसरा दिन है। Post market numbers B H E L कल दो बारी मैंने आपको प्रीवियस बताया और दमदार नंबर्स की एक्सपेक्टेशंस थी और उसको भी ये बीट करते हुए नजर आ रहे हैं। घाटे से मुनाफे में आई है, दो सौ इकतीस करोड़ का घाटा था, इस बारी चौदह करोड़ का मुनाफा कंपनी ने दर्ज किया है। हमारा अनुमान पैंतालीस करोड़ का घाटे का था। डेफिनेटली काफ़ी बेहतरीन है। मार्जिन भी पॉइंट सेवन परसेंट के अनुमान के मुकाबले वन पॉइंट सेवन परसेंट पर आई है और सात तिमाहियों के बाद एबिटा पॉजिटिव हो रही है कंपनी। साथ ही पी एन बी पर नजर रखिए, एसेट क्वालिटी यहाँ पर भी सुधार है, थर्टीन पॉइंट सिक्स थ्री के मुकाबले ट्वेल्व पॉइंट एट एट परसेंट की जी एन पी है और कंपनी का मुनाफा भी एक सौ तेईस परसेंट बढ़कर ग्यारह सौ सत्ताईस करोड़ पर आता हुआ दिखा। हालांकि एन आई आई जो है वो कंपनी की सात परसेंट गिरती हुई दिखी है। आर बी एल बैंक नंबर्स काफ़ी शानदार है, जिस तरह से यहाँ पर जी एन पी ए में काफ़ी सिग्निफिकेंट सुधार आया है। अनिल सर बता रहे थे फाइव पॉइंट फोर से फोर पॉइंट एट फोर, मुनाफा छह परसेंट बढ़कर एक सौ छप्पन करोड़ पर आता हुआ दिखा है। तो नंबर्स आर बी एल बैंक के शानदार रहे हैं।
एब्सोल्युटली, तो कुछ तो नंबर्स शानदार रहे हैं। वरुण, मॉर्निंग, बताएं आपके पास भी कुछ शानदार नंबर्स हैं?
डेफिनेटली काफ़ी सारे शानदार नंबर्स है, तो मैं एक एक करके नंबर बताऊंगा, स्क्रीन पे आप अपने नंबर्स देख सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले L I C housing finance अनुमान से बेहतर है, रेवेन्यूज तीन परसेंट बढ़े हैं, मुनाफे में करीब छः परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी हुई है और नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो है वहाँ पे भी बढ़ोतरी हुई है। कोफोज ऑलमोस्ट अनुमान के मुताबिक है, गाइडेंस बढ़ाया है, रेवेन्यूज पाँच पॉइंट सात परसेंट बढ़े हैं, मार्जिन चौदह पॉइंट नौ परसेंट पे आए हैं जिसमें करीब करीब एक सवा एक परसेंट की बढ़ोतरी है, मुनाफा साढ़े पच्चीस परसेंट बढ़ा है। गाइडेंस जो है इन्होंने अपने रेवेन्यू का पैंतीस परसेंट से बढ़ा के सैंतीस परसेंट कर दिया है। इंडस टावर यहाँ पे कंपनी के जो मार्जिन है उसमें खासी बढ़ोतरी देखने मिली, तिरेपन पॉइंट पाँच परसेंट के आसपास आया, जबकि इसके नीचे का अनुमान था, मुनाफा पंद्रह सौ इकहत्तर करोड़ पे आया है। निपॉन लाइफ कंपनी के जो इनकम है छब्बीस परसेंट बढ़ी है, हालांकि मुनाफा जो है उसमें करीब अठारह परसेंट के आसपास की गिरावट हुई है। डालमिया भारत कमजोर नतीजे हैं, यहाँ पे एबिटा मार्जिन पच्चीस परसेंट से गिर के पंद्रह परसेंट पे आए हैं, मुनाफा जो है उसमें साठ परसेंट की गिरावट हुई है। बिरला सॉफ्ट ओवरऑल अनुमान के मुताबिक नंबर्स है, रेवेन्यूज नौ परसेंट बढ़े हैं, मार्जिन जो है तेरह पॉइंट चार परसेंट पे आए हैं, हालांकि अनुमान से थोड़े कम है लेकिन बढ़ोतरी हुई है, मुनाफा जो है साढ़े दस परसेंट बढ़ा है इस कंपनी का। और कैश सेगमेंट में मैपमाई इंडिया यहाँ पे नंबर्स कमज़ोर है, मार्जिन छियालीस परसेंट से गिर के छत्तीस परसेंट, मुनाफे में सत्ताईस परसेंट के आसपास की गिरावट है। वहीं कंपनी एक कंपनी में स्टेक परचेस कर रही है, ये भी अपडेट कंपनी ने दिया है। और रूट मोबाइल स्टेबल टाइप के नंबर्स है, मार्जिन ग्यारह पॉइंट सात परसेंट से गिर के ग्यारह परसेंट, मुनाफा जो है अट्ठाईस परसेंट बढ़ा है इस कंपनी का।
ओके, तो ये हैं आपके लिए कुछ और नंबर्स और नतीजे जहां पर आपको रखनी है नज़र। कुशल, कुछ और कैश मार्केट के स्टॉक्स आपके पास भी बताएं इनके बारे में।
बिल्कुल काफ़ी सारे नंबर्स हैं, पर सबसे पहले फिनो पेमेंट बैंक क्विकली आपको बता देता हूं। मार्जिन छह पॉइंट दो परसेंट से नौ पॉइंट चार परसेंट, मुनाफा एक सौ सोलह परसेंट बढ़कर चौदह करोड़ पर आया है, आय भी बीस परसेंट बढ़ी है। के ई इंडस्ट्रीज नंबर्स अच्छे हैं बट मार्जिन में गिरावट है, ग्यारह परसेंट से दस परसेंट, मुनाफा तैंतीस परसेंट बढ़कर एक सौ एक करोड़ पर आया है, आय छत्तीस परसेंट बढ़ी है। महिंद्रा लॉजिस्टिक्स नंबर्स कमजोर साइड पर है, पाँच पॉइंट पाँच परसेंट के मुकाबले चार परसेंट की मार्जिन I है कंपनी की और अगर आप कंपनी का मुनाफा देखें तो अट्ठारह करोड़ से घटकर अब पाँच करोड़ पर आता, आता हुआ दिखा है, तो नंबर्स कमजोर साइड पर हैं। मोतीलाल ओसवाल नंबर्स कमजोर है, ज़्यादा बढ़ते एक्सपेंसेस की वजह से, इसलिए मुनाफा उनतीस परसेंट गिरकर दो सौ चालीस करोड़ पर आया है और कंपनी की आय भी बहुत ज़्यादा बढ़ी नहीं है, करीबन करीबन आठ परसेंट की बढ़त यहाँ पर आती हुई दिख रही है। साथ ही अगर आप देखें तो यहाँ पर कंट्रोल प्रिंट नंबर्स अच्छे हैं बट मार्जिन्स में गिरावट है, twenty three twenty four percent से twenty three point four percent, मुनाफा केवल उन्नीस परसेंट बढ़ा है nine point three two crore पर। Home first finance asset quality कमजोर है पर ओवरऑल नंबर्स अच्छे दिख रहे हैं। ए यू एम सत्ताईस परसेंट बढ़ा है, मुनाफे में सोलह करोड़ से बढ़कर छियालीस करोड़ पर कंपनी का जो जी एन पी है वो वन पॉइंट सेवन परसेंट से बढ़कर टू पॉइंट सिक्स परसेंट हो, हो, हो रखा है। ये थोड़ी सी कमजोरी का, एसेट क्वालिटी की कमजोरी का इंडिकेशन है। I F L finance numbers अच्छे हैं, यहाँ पर मुनाफा पंद्रह परसेंट बढ़कर तीन सौ दस करोड़ पर आया है, आय में भी आपको लगभग सोलह परसेंट की बढ़त रही है। और अंत में डॉलर इंडस्ट्रीज नंबर बेहतरीन है, मार्जिन तेरह पॉइंट नौ परसेंट के मुकाबले सोलह पॉइंट आठ परसेंट और कंपनी का मुनाफा भी छप्पन परसेंट बढ़कर चौवालीस करोड़ पर आता हुआ दिख रहा है।
ओके, तो ये है आपके लिए कई सारे नतीजे जहां पर आज रिएक्शन रहेगा। खबरें भी हैं कुछ जो वरुण बता रहे हैं, वरुण बताएं इनके बारे में।
ओके दीप, तो सबसे पहले टी वी एस मोटर्स कल शाम को इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और मच अवेटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। इस कंपनी ने स्विस ई मोबिलिटी ग्रुप की कंपनी एस ई एम जी में करीब पचहत्तर परसेंट के आसपास का हिस्सा जो है वो खरीदने का यहाँ पे ऐलान किया है और यूरोप में कंपनी विस्तार करने वाली है, उसके चलते ये खरीदारी जो है कंपनी कर रही है। जोमैटो, इंटरेस्टिंग खबर है इस कंपनी के लिए। दो कंपनियों में ये कंपनी हिस्सा खरीद रही है और एन बी एफ सी व्यवसाय के लिए इस कंपनी ने एक सब्सिडरी का गठन किया है। सबसे पहले दो कंपनियां जहाँ पे हिस्सेदारी खरीद रही है, एडॉन मो प्राइवेट लिमिटेड में उन्नीस पॉइंट चार आठ परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी खरीदी जा रही है एक सौ बारह करोड़ में, और Urban Piper Technology Private Limited में पाँच परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी ये कंपनी खरीद रही है सैंतीस पॉइंट तीन आठ करोड़ के आसपास में। तो ये दो खरीदारी है और याद रखिएगा एन बी एफ सी व्यवसाय के लिए इस कंपनी ने सब्सिडरी का गठन किया है। के पी आर मिल्स इकतीस जनवरी को नतीजों के साथ बोर्ड की बैठक है जहाँ पे बायबैक पे ये कंपनी विचार करने वाली है। शुगर स्टॉक्स पे नजर रखिएगा क्योंकि सरकार की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है जहाँ पे यू पी, महाराष्ट्र और कर्नाटका में जो ब्लेंडिंग है वो अब ग्यारह परसेंट के आसपास की है, इथेनॉल की ब्लेंडिंग। बलरामपुर चीनी दो फरवरी को फंड जुटाने पे बोर्ड बैठक करने वाला है। बी एम एल पे नजर रखिएगा क्योंकि अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स की बैठक है जहाँ पे बी एम एल और B M L land asset limited के बीच में जो स्कीम ऑफ अरेंजमेंट है उसके लिए परमिशन ली जाने वाली है। मैस्टेक प्रमोटर्स ने पच्चीस और चौबीस जनवरी को ओपन मार्केट से चार हज़ार शेयर्स खरीद लिए हैं। और एल आई सी के लिए एक अपडेट आया है दीपम सेक्रेटरी की तरफ से कि मार्च के शुरुआत में एल आई सी का I P O जो है वो मार्केट को हिट कर सकता है।
ओके, तो नज़र रखेंगे L I C I P O पर अपडेट। एयर इंडिया का डाइवेस्टमेंट हो गया है पूरा, और भी ढेरों खबरें जहां पर एक्शन है। एक्शन है ब्रोकरेजेस का भी, आइए देख लेते हैं आज की रिपोर्ट्स एफ I R में।
मॉर्निंग आशीष, बताएं आज की रिपोर्ट्स।
गुड मॉर्निंग दीपांशु, ढेर सारी रिपोर्ट्स आई हैं। शुरुआत आर बी एल बैंक के साथ करते हैं। सी एल एस ए की तरफ से जो है अपग्रेड आया, अभी ये रेटिंग को बढ़ाकर खरीदारी की राय देने एक सौ तिरपन की जो है कल की क्लोजिंग है, दो सौ रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। और ये मान रहे हैं कि एन आई ट्रेंड्स के लिहाज से आप देखें, असेट क्वालिटी के लिहाज से देखें तो नतीजे काफ़ी बढ़िया हैं, लेकिन क्रेडिट स्विस इनसे सहमत नजर नहीं आ रहे। इन्होंने अभी भी अपनी रेटिंग जो अंडर परफॉर्म की है इसे बरकरार रखा है और लक्ष्य भी काटा है, एक सौ अस्सी से घटाकर एक सौ पैंतीस कर दिया, एक सौ तिरपन की जैसे मैंने बताया क्लोजिंग है। और ये मान रहे कि कोई भी पॉजिटिव सरप्राइज देखने को नहीं मिला और अनसर्टेनिटी बनी हुई है, जिसके चलते स्टॉक के ऊपर ये बेरिश है। कोलगेट यहाँ पर भी नतीजों का असर देखने को मिलेगा। सी एल एस ए ने आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है पंद्रह सौ चालीस रुपए के लक्ष्य के लिए। ये मान रहे कि रिजल्ट जो है हल्के अनुमान से कमजोर देखने को मिले, तीन प्रतिशत की जो वॉल्यूम ग्रोथ आई है, जिसके चलते जेफरीज खरीदारी की राय को बरकरार रखे हुए सत्रह सौ रुपए के लक्ष्य के लिए। नोमुरा ने न्यूट्रल की रेटिंग दी है सत्रह सौ के लक्ष्य के लिए, तेरह सौ इक्यानवे जो है कल की क्लोजिंग है। निपॉन ए एम सी यहाँ पर सी एल एस ए की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है चार सौ साठ रुपए के लक्ष्य के लिए, लक्ष्य घटा है क्योंकि पहले चार सौ पचहत्तर था, अब चार सौ साठ कर दिया है, तीन सौ पच्चीस के आसपास की जो है कल की क्लोजिंग है। लेकिन फिलहाल भी ये मान रहे कि नई खरीदारी के लिहाज से इन्हें रिस्क रिवॉर्ड जो है फेवरेबल नजर आ रहा है, लेकिन इन्होंने ई पी एस का जो अनुमान है इसमें करीब दो से लेकर चार परसेंट की कटौती की है। एल एंड टी लगातार ब्रोकरेज हाउस की पॉजिटिव रिपोर्ट्स आती हैं, सी एल एस ए की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, उन्नीस सौ तेरह कल की क्लोजिंग है, दो हज़ार चार सौ पचास रुपये का लक्ष्य दे रहे हैं। और ये मान रहे कि केपेक्स साइकिल की जो शुरुआत है इसका एक बड़ा फायदा देखने को मिल सकता है। कंपनी को लगातार नए बड़े ऑर्डर्स मिल रहे हैं, जिसके चलते आगे आपको रेवेन्यू में बढ़िया ग्रोथ नजर आएगी। L I C housing finance यहाँ पर मॉर्गन स्टैनली की तरफ से रिपोर्ट है, अंडरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, तीन सौ पैंतालीस का लक्ष्य दिया है, तीन सौ सैंतालीस ही कल की क्लोजिंग है। हालांकि अगर आप जो कमेंट्री उसे देखेंगे तो वो पॉजिटिव है। ये मान रहे हैं कि इनका कामकाजी मुनाफा यानी प्री प्रोविजनिंग ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है पंद्रह परसेंट अनुमान से ज़्यादा है और एन आई का जो ट्रेंड यानी ब्याज आय का ट्रेंड है वो भी बढ़िया है। इंडस स्टार यहाँ पर जेफरीज की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, तीन सौ बीस के लक्ष्य के लिए ढाई सौ की कल की क्लोजिंग है। और ये मान रहे हैं कि जो रेंटल रेवेन्यूज है यहाँ पर एक सरप्राइज देखने को मिला है। बी एच ई एल शॉकिंग है थोड़ा गोल्डमैन सैक्स की तरफ से, इन्होंने अभी भी अपना व्यू नहीं बदला है, बिकवाली की राय को बरकरार रखे हैं, सत्ताईस रुपए का सिर्फ लक्ष्य दे रहे हैं, करीब उनसठ की कल की क्लोजिंग है। और ये मान रहे कि नतीजे एक्सपेक्टेशंस के अनुमान के बेहतर है, लेकिन टारगेट प्राइस और रेटिंग में कोई बदलाव नहीं किया है। P N B Morgan Stanley equal weight की रेटिंग दे रहे हैं तिरपन के लक्ष्य के लिए। पिडिलाइट पर अंडर परफॉर्म की रेटिंग दी है क्रेडिट स्वीस ने उन्नीस सौ पचास रुपये का लक्ष्य दिया है। टी वी एस मोटर्स पर जो खबर वरुण ने आपको बताई उसके बाद यू बी एस खरीदारी की राय दे रहे हैं हजार रुपये के लक्ष्य के लिए। और जुबिलेंट फूडवर्क्स पर नजर रखिएगा, मॉर्गन स्टैनली की तरफ से रिपोर्ट है, ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है पांच हजार के लक्ष्य के लिए।
ओके, तो ये है आपके लिए सारी की सारी रिपोर्ट्स और इनमें भेल पर व्यू बदलने के लिए तैयार नहीं
नहीं है सर,
नहीं बिल्कुल नहीं,
बिल्कुल नहीं बदला है। हाँ, कमेंट्री देखोगे तो पॉजिटिव है, लेकिन टारगेट प्राइस रेटिंग में कुछ बदलाव नहीं।
<clears throat> चलिए ठीक है, कभी वापस से भगवान ने करे मार्च दो हज़ार बीस हुआ तो भेल सत्ताईस रुपये मिल भी जाएगा।
हाँ
<laughs> stock market ही तो ऐसी जगह है जहाँ दोनों तरह के लोग कभी न कभी तो एक दिन तो सही होते हैं, भले एक दिन के लिए ही हों लेकिन होते सही ज़रूर हैं।
करेक्ट।
आइए बढ़ते आगे, वक्त है इस नई सीरीज की शुरुआत करने का, पिक ऑफ the series.
Simi ji सुप्रभात, करिए शुरुआत।
Very good morning Anil ji, very good morning Deepanshu. मेरी तरफ से पिक ऑफ the series होगा टाटा मोटर्स, चार सौ अस्सी का स्टॉप लॉस के साथ खरीदने का सलाह होगा। पाँच सौ दस, पाँच सौ बीस ये दो टारगेट्स के लिए टाटा मोटर्स को खरीद कर चलने का सलाह होगा।
तो ये है आपके लिए पहला स्टॉक खरीदारी करने के लिए आज से। कुणाल जी गुड मॉर्निंग, आप क्या खरीदेंगे?
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, खरीदना है इंडिया सीमेंट इस सीरीज के लिए, और इंडिया सीमेंट का अगर आप अनिल जी चार्ट देखें तो स्टॉक में बड़ा जबरदस्त करेक्शन आ चुका है। स्टॉक अब एक मेजर सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रहा है और मुझे लगता है कि आने वाले समय में, यानी कि बजट का भी ये प्ले है और बजट के बियॉन्ड भी इंडिया सीमेंट में आपको तेजी बनते हुए दिखेगी। तो मेरी राय में एक स्टॉप लॉस रखें, थोड़ा पोजिशनल बेसिस का स्टॉप लॉस है दो सौ बारह रुपए का, और होल्ड करके चलें। ये स्टॉक ढाई सौ रुपए के लेवल्स दिखाएगा। पहला टारगेट दो सौ पैंतीस रुपए के आसपास, दूसरा टारगेट दो सौ पचास का इवेंचुअल टारगेट होगा। और अनिल जी, एक छोटा सा मासूम सा सवाल है, अगर अनुमति दें तो पूछ लूं।
सवाल छोटा होना चाहिए, मासूम होना चाहिए, अनुमति है।
अनिल जी देखिए, छोटा सा मासूम सवाल ये है कि अनिल जी आज मैंने मुझे पता लगा कि इस बार हलवा नहीं बनाया जाएगा, तो अनिल जी हलवा क्या मुंबई में बनेगा इस बार? दिल्ली में तो बन नहीं रहा है,
आप हलवा खाना चाहते हो बिल्कुल हलवा बनेगा। हमने वैसे आपके लिए विशेष पकवानों का इंतज़ाम किया है। आ, काफ़ी कुछ जयपुर से आ रहे हैं, कुछ पुणे से आ रहे हैं, कुछ दिल्ली से आ रहे हैं। फिर भी अगर आपको लगता है कलकत्ता, कुछ कलकत्ता से आ रहे हैं, फिर भी अगर आपको लगता है बजट के दिन आपको मुंबई का हलवा खाना है तो वो भी तैयार है आपके लिए। आपके लिए सब जगह से, जहाँ जहाँ से हमारे एक्सपर्ट मुंबई आ रहे हैं, सब जगह से आपके लिए व्यंजनों का इंतजाम किया गया है।
क्योंकि अनिल जी हलवा सेरेमनी तो रद्द, क्योंकि अनिल जी दिल्ली में हलवा सेरेमनी रद्द हो गई है, तो हलवे का बंदोबस्त कर लीजिएगा अनिल जी मुंबई में।
Yes, बिल्कुल, जरूर जरूर, आपके मुंह में घी शक्कर और हलवे का मिक्सचर जरूर दिया जाएगा। आइए कुणाल जी, स्वागत है और आपका इंतजार भी है। और बंसल जी भी देखो एकदम रेडी होकर आ गए। बंसल जी को लगा कि मैं छूट ना जाऊं, रह ना जाऊं। बंसल जी पूरे फिट होकर आए हैं ना शो करने के लिए।
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी बिल्कुल फिट है, रेडी फॉर मुंबई है अनिल जी। और मेरा भी अनिल जी एक मासूम सा सवाल है आपसे, और अनिल जी मैं पूछ नहीं रहा हूँ क्योंकि आप मना तो करते नहीं।
हम्म
अनिल जी जिस तरीके से आजकल शादियां होती हैं तो दोनों तरफ मतलब कि वर और वधू दोनों डाइटिंग करते हैं अच्छा दिखने के लिए, तो अनिल जी कुछ पैनलिस्ट आपके ऐसे हैं जो कि एक महीने से कीटो डाइट पर है, कीटो डाइट पर है, तो वो कीटो डाइट वाले व्यक्ति जो है अनिल जी हलवा खाएंगे क्या मुंबई आके? मैं ये पूछना चाह रहा हूँ।
अच्छा हो गया, आपने अभी से क्लेरिफाई कर दिया, अब बनवाने की जरूरत नहीं है।
अब नहीं है जरूरत।
<laughs> चलिए बढ़िया, बताइए बंसल जी आपका पिक ऑफ the series.
अनिल जी, मेरा पिक ऑफ the series है एम एम टी सी। मेरे को कैश के अनिल जी दो स्टॉक बड़े अच्छे लग रहे हैं, एक अरविंद लिमिटेड और एक एम एम टी सी। तो काफी जद्दोजहद के बाद मैंने एम एम टी सी को सिलेक्ट करा है। एम एम टी सी है मेरा pick of the series. Forty eight and half का स्टॉप लॉस है। इकसठ से लेकर तिरसठ के टारगेट के लिए एम एम टी सी पे खरीदारी की राय है। और मुझे लगता है अनिल जी ये पूरी महीने की वेट नहीं करनी पड़ेगी, ये लेवल्स अगले पांच छह दिनों में टारगेट्स ऊपर में देखने को मिलेंगे। एम एम टी सी का जो टेक्निकल स्ट्रक्चर है, stock is ready for a big upside blast.
लेकिन ये तो एफ एन ओ में है ही नहीं।
Anil ji, cash का स्टॉक भी तो दे सकते हैं, पूरे महीने भर का है तो कैश का स्टॉक भी तो अलाउड है।
अच्छा, आप इसी तरह से प्रयास करते रहे कैश के स्टॉक को सीरीज में देने, series pick of the series देने में, कभी न कभी तो एफ एन ओ में आ ही जाएगा।
आ ही जाएगा।
वैसे आपके टारगेट्स जो है बहुत जल्दी आने की संभावना है, क्योंकि आज हमारी एक बड़ी और एक्सक्लूसिव खबर भी है जो थोड़ी देर में हम आपको फिर से बताएंगे। नौ बजे जुड़िएगा हमारे साथ एम एम टी सी को लेकर। आइए, तैयार है सचिन जी भी। गुड मॉर्निंग सचिन जी, बताएं pick of the series.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, जिस तरीके से मार्केट प्लेस्ड है, लगभग मुझे लग रहा है अठारह हज़ार सोलह हज़ार आठ सौ बीस का जो एक स्विंग बना था वो अभी यहाँ से वायलेट नहीं होना चाहिए एंड लगभग अठारह हज़ार तक एक काफ़ी कॉन्फिडेंट स्विंग बन सकता है। जिस तरीके से एक कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुई है, एक रेयर कैंडलस्टिक फॉर्मेशन जिसे हम होमिंग पिजन बोलते हैं। सो, मुझे लग रहा है रोल ओवर्स भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग हुए हैं बैंकिंग स्टॉक्स में एंड मुझे लग रहा है बैंक निफ्टी भी एक अच्छी डिसाइसिव मूव दिखाना चाहिए, लीडरशिप वहीं से आनी चाहिए। एंड उसी लिहाज से केनरा बैंक ने जिस तरीके से एक fresh inverse head and shoulder formation से ब्रेकआउट दिया है, मुझे लग रहा है ये काफ़ी शानदार पिक हो सकती है इस सीरीज़ के लिए। तो लगभग दो सौ पैंसठ एंड दो सौ पचासी ये दो टारगेट्स के लिए यहाँ पर खरीदारी करनी चाहिए। जिस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है, लगभग दो सौ छब्बीस के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर अपनी पोजीशन बनाए रखनी चाहिए एंड ये स्टॉप लॉस आपको डेली क्लोजिंग बेसिस पे मेंटेन करना है। अगर पुल बैक मिल जाता है तो दो सौ चालीस से दो सौ चौंतीस एक अच्छा अक्यूमुलेशन जोन होगा। फर्स्ट टारगेट होगा अराउंड दो सौ पैंसठ का एंड फाइनल टारगेट होगा अराउंड दो सौ पचासी का।
ओके, दो सौ पैंसठ दो सौ पचासी दो टारगेट के लिए करें खरीदारी केनरा बैंक में। यह है आपके लिए राय सचिन जी की तरफ से। सुमित जी सुप्रभात, बताएं sir.
Good morning Anil ji, good morning Anil ji. जो पिक ऑफ the series है वो है जीएनएफसी। जीएनएफसी के अंदर मेरे को चार्ट्स के ऊपर एक अच्छा स्ट्रक्चर दिख रहा है। मेरे को ऐसा लग रहा है कि इस सीरीज में जीएनएफसी में एक अच्छा ऊपर का मूव देखने को मिलना चाहिए। चार सौ साठ चार सौ सरसठ के बीच में जीएनएफसी में खरीदारी करें। चार सौ चालीस का नीचे में स्टॉप लॉस लगाना है। ऊपर में जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं, पहला टारगेट देखने को मिलेगा पांच सौ रुपए का, और पांच सौ का लेवल टूटता है तो पांच सौ बीस रुपए तक का मूव भी जीएनएफसी के अंदर देखने को मिल सकता है। तो पिक ऑफ the series के तौर पे जीएनएफसी में खरीदारी करें, एक अच्छा मूव ऊपर की तरफ यहां से देखने को मिलना चाहिए। पांच सौ से पांच सौ बीस के टारगेट्स के लिए खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा जीएनएफसी।
सी नज़र रखिए, एग्री और फर्टिलाइजर रिलेटेड स्टॉक्स हमारे रेडार पर भी कई समय से रहे हैं और अच्छी परफॉर्मेंस भी यहाँ से आपको आती हुई दिख रही है। परफॉर्मेंस आने वाली है कई सारे और स्टॉक्स की जिनके आए हैं नतीजे, और एक बार इन कुछ ही नतीजों पर बात कर लेते हैं। B H E L on the face of it नतीजे अच्छे हैं, घाटे से मुनाफे में आई है कंपनी, आय थोड़ी अनुमान से कम है बट ऑपरेशनली अच्छा क्वार्टर रहा है इनके लिए और ओवरऑल भी इनका मुनाफा आया है। सात तिमाही के बाद मुनाफा आते हुए दिख रहा है बी एच ई एल के लिए। सिमी जी, क्या करना है बी एच ई एल के चार्ट पर?
दीपांशु, चार्ट में कंसोलिडेशन फेज में है स्टॉक और मुझे लगता है कि जो रेजिस्टेंस है वो करीब चौंसठ से पैंसठ के बीच में है, तो करंट लेवल से एक उछाल एक्सपेक्ट मैं करती हूँ। अगर मार्केट अच्छा रहता है तो ये स्टॉक एक थोड़ा सा ऊपर तो जा सकता है, पर चौंसठ पैंसठ का रेंज जब तक ये सस्टेन करके वहाँ पे क्लोजिंग ना दे और वहाँ पे दो तीन trading सेशन का क्लोजिंग चाहिए, तभी जाके इसमें एक फ्रेश मोमेंटम देखने को मिलेगा। फिलहाल तो मैं लॉन्ग करने का सजेशन दे रही हूँ, सत्तावन का स्टॉप लॉस होगा और चौंसठ से पैंसठ का ही टारगेट है, जो कि ऑन the up side में देखूंगी क्लियर कर रहा है कि नहीं।
ओके, तो ये है आपके लिए भेल पर आए। आइए सिद्धार्थ जी भी हमारे साथ है तैयार। सिद्धार्थ जी गुड मॉर्निंग, बताएं sir pick of the series.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu और सभी को। Pick of the series Bharat का सबसे बड़ा नहीं, एशिया का सबसे बड़ा और लार्जेस्ट एल्यूमिनियम प्लेयर लेके आया हूं और वो कंपनी है हिंडाल्को। हिंडाल्को एल्यूमिनियम रोलिंग और रिसाइकलिंग कंपनी में तो वर्ल्ड की सबसे बड़ी है और मेजर कॉपर प्लेयर है। दस देशों में इनका ऑपरेशंस है और डीलेवरेजिंग की बहुत बड़ी एक स्ट्रॉन्ग ट्रिगर दिख रहा है। सॉलिड ऑपरेशंस, वैल्यूएशन रीजनेबल और largest single location copper smelter है हिंडाल्को के पास। Hindalco pick of the series क्योंकि मेटल मुझे लगता है कि ये महीने में अच्छा करेगा और हिंडाल्को इसमें लीड कर सकता है नॉन फेरस स्पेस में। हमारा ऐसे तो टारगेट लॉन्ग टर्म पाँच सौ अठहत्तर है, बट मैं मानता हूं कि आज चार सौ नब्बे के प्राइस से भी आप कुछ नहीं तो सवा पांच सौ से पांच सौ तीस के आसपास भी देख सकते हैं ये महीने में। तो हिंडाल्को पे खरीदारी की राय, टारगेट पाँच सौ अठहत्तर।
ओके, तो हिंडाल्को पर है खरीदारी की राय सिद्धार्थ जी की तरफ से। पाँच सौ सत्तर के अग्रेसिव टारगेट्स इस सीरीज के लिए आ रहे हैं आपके लिए। आ, ये है आपके लिए pick of the series Siddharth ji की तरफ से, नजर रखेंगे इस पर। आइए, जैसे मैं बात कर रहा था नतीजों का रिएक्शन आने वाला है, तो फाइनेंशियल्स पर दमदार नतीजे आए हैं। हमने देखा आर बी एल बैंक जिसकी अनिल जी बात कर रहे थे, पी एन बी यहाँ पर भी हालांकि नेट इंटरेस्ट इनकम गिर कर आई है बट मुनाफे में अच्छी बढ़त दिखी है। एसेट uh, क्वालिटी में हमने सुधार होते हुए देखा है। एयर इंडिया के रेजोल्यूशन के बाद थोड़ी यहाँ पर भी राहत है क्योंकि ऑलरेडी जो कुछ डेट था वो सरकार ने रीपे कर भी दिया है। पी एन बी के चार्ट्स जानते हैं इसके बारे में बंसल जी की तरफ से। बंसल जी बताएं, कल भी बढ़िया एक्शन में थे सारे पी एस यू बैंक्स और पी एन बी भी पार्टिसिपेट कर रहा था। आज के लिए इंपॉर्टेंट लेवल सर?
दीपांशु, बढ़िया टेक्निकल स्टॉक है। इनफैक्ट ये स्टॉक भी मेरे पिक ऑफ the series की के लिए रडार पर था, चूंकि नतीजे अच्छे आए हैं तो मेरा मानना था कि गैप अप ओपनिंग देखने को मिलेगी। इसके अंदर एक ब्रेकआउट देखने को मिला है, फोर्टी एंड हाफ के ऊपर ब्रेकआउट देखने को मिला है और टारगेट बैठते हैं फोर्टी सेवन फोर्टी एट के टारगेट बैठते हैं। तो खरीदारी की राय है, थर्टी नाइन रुपीज के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है फोर्टी सेवन फोर्टी एट के टारगेट के लिए। पी एन बी पर भी खरीदारी की राय है।
ओके, तो पी एन बी पर है खरीदारी की राय। Bank of Baroda, Canara bank, ये सारे काउंटर्स आपको बढ़िया एक्शन में बनते हुए दिखे हैं। सत्य जी, एल आई सी हाउसिंग के बारे में बताएं। कल यहाँ पर भी हल्का सा स्पाइक क्लोजिंग पर आते हुए दिखा था और इनके भी नतीजे अनुमान से तो बेहतर ही आते हुए दिखे हैं। क्या राय है एल आई सी हाउसिंग पर?
दीपांशु, इमीडिएट बेसिस पे तो जिस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है लगभग एक डिक्लाइनिंग चैनल में ऑस्किलेट कर रहा है। इसका अपर बाउंड लगभग चार सौ के आसपास प्लेस है एंड जो सपोर्ट है वो लगभग तीन सौ बीस के आसपास है। तो मुझे लग रहा है ये यहाँ पर कहीं जाकर थोड़ा सा कूल ऑफ होना चाहिए एंड एक पुल बैक के लिए स्टॉक तैयार हो सकता है जैसे around three fifty levels confidently break हो जाते हैं। ऑन the higher side मुझे लग रहा है थ्री सिक्सटी थ्री सिक्सटी फाइव तक ये पर्टिकुलर मूव फिर एक्सटेंड होनी चाहिए। सो डेफिनेटली यहाँ पर एक थोड़ा सा लॉन्ग बायस ही रखना चाहिए। ऑन the lower side तीन सौ बीस एक अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है एंड थ्री सिक्सटी फाइव के बाद लगभग चार सौ के पहले कोई मेजर रेजिस्टेंस भी नहीं है स्टॉक में। तो यहाँ से एक नेगेटिव बायस रूल आउट होना चाहिए एंड स्टॉक में कॉन्फिडेंटली ट्रेड करना है on the long side about three fifty.
Okay okay, तो ये है आपके लिए एल आई सी हाउसिंग। कोफोर्ज, इनके भी नतीजे लार्जली अनुमान मुताबिक रहे हैं, गाइडेंस इन्होंने बढ़ाई है, पर कुणाल जी जिस तरह से I T में गिरावट आई है, कल कोफोर्ज में एक बड़ा वाइप आउट हमने आते हुए देखा था, डेज लो पर बंद हुआ, दमदार नतीजे बट चार्ट्स कल की बड़े ब्रेकडाउन। क्या राय है कोफोर्ज पर और आज के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स?
देखिए, अनफॉर्चुनेटली दीपांशु एक मेजर ब्रेकडाउन आ चुका है और जो बड़ा सपोर्ट है वो काफी दूर नीचे दिखाई पड़ता है, तो अभी यहाँ पर गिरावट तुरंत थम जाएगी इसकी संभावना मुझे कम दिखती है। एक एक उछाल जरूर इस खबर के चलते आ सकता है और उछाल में हो सकता है आपको छियालीस सौ पचास तक के लेवल्स देखने को मिले, लेकिन मुझे लगता है इवेंचुअली ये स्टॉक जो है एक बार के लिए चार हज़ार के लेवल्स आपको दिखाएगा, जहां मजबूत सपोर्ट है। इस स्टॉक ने अड़तालीस सौ के एक मेजर सपोर्ट को हाल में भंग किया है, तो अब चार हज़ार का टारगेट है, इसलिए उछाल में मेरी बिकवाली की राय।
ओके, तो उछाल में बिकवाली की राय रहेगी। ये है आपके लिए कोफोर्ज पर व्यू। कल एक बड़ा ब्रेकडाउन आया था, हालांकि नंबर्स बिल्कुल भी इतने खराब नहीं हैं। सिद्धार्थ जी, निपॉन ए एम सी, यहाँ पर अनुमान मुताबिक नंबर्स आते हुए दिखे हैं, आय में अच्छी बढ़त है, टोटल कुल इनकम, बट मुनाफा थोड़ा गिर कर आया है। इन्वेस्टर बेस में अच्छी बढ़त ही है, अब एक करोड़ से ज़्यादा की इन्वेस्टर बेस हो गई है, ए यू एम भी इनके बढ़कर आए हैं। क्या सलाह है सर?
देखिए, सलाह तो हमारी बहुत पॉजिटिव है Nippon asset management NAM India पे, क्योंकि फोलियो वाइज अगर देखा जाए तो हर क्वार्टर में जो एडिशन है वो सबसे ज्यादा इसी कंपनी में हो रही है compare to H D F C A M C भी। तो ओवरऑल पर्सपेक्टिव से ये इंडस्ट्री भी बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि अभी भी निवेश जो देख रहे हैं हम दो ढाई परसेंट के आसपास है फाइनेंशियल इक्विटी मार्केट्स में, तो मैं मानता हूं कि ये आगे बढ़ेगा ही। ओवरऑल पर्सपेक्टिव से निप्पॉन एसेट मैनेजमेंट ऑपरेशनली भी बहुत बेहतरीन काम कर रही है, तो मैं बहुत ही पॉजिटिव हूं। सिल्वर का ई टी एफ भी एक नया लॉन्च हुआ है, तो मैं बहुत ही पॉजिटिव हूं इसके ऊपर निप्पॉन एसेट मैनेजमेंट।
हम्म ओके, तो ये है आपके लिए Nippon Life A M C, positive view है सिद्धार्थ जी की तरफ से। मिड कैप I T पर भी सिद्धार्थ जी की राय लेंगे और ढेरों कैश अर्निंग्स हैं जो भी समझनी बाकी है।